हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Technical Sangrah में। दोस्तों, Free fire का ob30 update आने के बाद उसमें ऐप not responding का प्रॉब्लम आ रहा है बहुत सारे मोबाइल में। तो इस video को शुरू से लेकर के लास्ट तक देख लीजिएगा, आपका प्रॉब्लम 100% solve हो जाएगा। मैं बहुत ही अच्छा और एकदम सरल तरीका आप सभी को बताने वाला हूँ। और दोस्तों, आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकन में से ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। तो चलिए video स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए दो तीन छोटे-छोटे जो तरीके हैं उसको सबसे पहले हम देख लेते हैं। उसके बाद अगर इससे प्रॉब्लम आपका सॉल्व नहीं होगा तो एक मेन तरीका बताऊंगा जिससे 100% आपका होने वाला है प्रॉब्लम सॉल्व। तो इसके लिए आपको सबसे पहले अपने Free fire को लॉन्ग टैप करना है और उसमें से ऐप इन्फो में चले जाना है। ऐप इन्फो में आने के बाद यहाँ पर आपको क्लियर डेटा का ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पर से आपको क्लियर ऑल डेटा कर लेना है। क्लियर ऑल डेटा करने से आपके Free fire में जितना भी डेटा रहेगा वो सब क्लियर हो जाएगा, जिससे आपका Free fire फ्री हो जाएगा और ऐप not responding का प्रॉब्लम आने का चांसेस बहुत कम हो जाएगा। और इसको क्लियर डाटा करने के बाद आपका एक्सपेंशन पैक डिलीट हो जाएगा। तो आपको Free fire में कभी भी एक्सपेंशन पैक डाउनलोड नहीं करना है जब तक Free fire का थोड़ा बहुत नया वर्जन नहीं आ जाता, नया update नहीं आ जाता, क्योंकि इस वाले वर्जन में थोड़ा सा प्रॉब्लम चल रहा है। तो इसमें एक्सपेंशन पैक, गन स्किन या फिर कोई भी कॉस्ट्यूम आपको डाउनलोड नहीं करना है, फिर आपका app not responding problem solve हो जाएगा। क्लियर डाटा करने के बाद आपको अपने मोबाइल को स्विच ऑफ करके स्विच ऑन कर लेना है, मतलब ऑन ऑफ कर लेना है अपने मोबाइल को पूरा। उससे आपका, उसके बाद आपको Free fire खेलना है, तब जाके आपका प्रॉब्लम सॉल्व होगा। अगर ये सब करने के बाद आपके Free fire में app not responding problem solve नहीं हुआ है तो मेरा डिस्क्रिप्शन चेक कीजिए, उसमें मैं दो लिंक दिया हुआ हूँ, दोनों एक ही एप्लीकेशन का है। अगर एक लिंक काम नहीं करेगा तो दूसरे लिंक के थ्रू आप जा सकते हैं। उसमें जो Free fire का वर्जन दिया हुआ हूँ वो वर्जन तो सेम टू सेम है, जो नया update आया वही वर्जन है, लेकिन वो 32 बिट है। जो आप प्ले स्टोर से डाउनलोड करते हो वो रहता है 64 बिट। तो अगर उसमें प्रॉब्लम आ रहा है तो आप 32 बिट वाला ट्राई कर सकते हो, जो एमुलेटर के लिए निकला रहता है, एमुलेटर के लिए रहता है, और भी जो सस्ते वाले मोबाइल रहते हैं लो एंड डिवाइस उसके लिए रहता है, तो उसको आप ट्राई कर सकते हो 32 बिट वाला। तो आपका लो एंड डिवाइस है तो आपके में बहुत अच्छे से वर्क करेगा, तो उसको आप डाउनलोड कर लीजिए। 100% सेफ है, आपके आईडी को कोई भी खतरा नहीं रहेगा। ऑफिशियल एप्लीकेशन है Free fire का ही, Free fire के द्वारा ही बनाया गया है उस एप्लीकेशन को। तो दोनों लिंक में से किसी में भी क्लिक करके आप उसको डाउनलोड कर लीजिए। 700 से 800 एम बी का रहेगा, आपका ओ बी बी फाइल भी उसके साथ डाउनलोड होगा। डाउनलोड करने के बाद आपको गूगल में A P K pure app search कर लेना है। उसके बाद आपको इस वाले एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है, ए पी के प्योर को। इसको डाउनलोड करने के बाद इसको ओपन कर लीजिए आप। ओपन करने के बाद इसमें स्टोरेज वगैरह का परमिशन मांगेगा, वो सब परमिशन आपको इनेबल कर देना है। उसके बाद एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा। फिर यहाँ पर 3 लाइन दिखाई दे रहे हैं राइट हैंड साइड ऊपर में देखिए, उसको आपको क्लिक कर लेना है। उसमें जाने के बाद आपको यहाँ पर बहुत सारा ऑप्शन दिखाई देगा, इसमें से A P K slash X A P K management लिखा हुआ है, तो इसको आपको क्लिक कर लेना है। इसको जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके में जितना Free fire है वो सभी दिखाई देगा। तो जो अभी मैं बताया हुआ था 32 बिट वाला लिंक से जो डाउनलोड किया हो उसी में इंस्टॉल का बटन होगा, तो इंस्टॉल पे आपको क्लिक कर लेना है। उसके बाद आपके में कुछ परमिशन मांगेगा तो उस परमिशन को इनेबल कर देना है और आपके में Free fire इंस्टॉल होने लगेगा। ओ बी बी फाइल भी इंस्टॉल होगा और Free fire भी इंस्टॉल होगा। तो सिंपली इंस्टॉल के बटन पे आपको क्लिक करना है।
यहाँ पर से इंस्टॉल कर रहे हैं उसके बाद आपके में कुछ प्रॉब्लम आ जा रहा है तो एक और तरीका है, आपको प्ले स्टोर ओपन करना है। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद आपके में एक्स ए पी के इंस्टॉलर आपको इंस्टॉल कर लेना है। प्ले स्टोर में मिल जाता है ये एप्लीकेशन, ठीक है। तो प्ले स्टोर में आप सर्च कीजिए एक्स ए पी के इंस्टॉलर, तो उसके बाद इस एप्लीकेशन को आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। ए पी के पे और प्ले स्टोर में नहीं मिलेगा, इसको आपको गूगल से करना है। एक्स ए पी के मिल जाएगा तो एक्स ए पी के आपको प्ले स्टोर से डाउनलोड करना है। उसके बाद एक्स ए पी के को ओपन करना है। उसके बाद यहाँ पर दो परमिशन आपको अलाउ करना है। पहला है इंस्टॉल पैकेज का, तो इसको आपको ऑन करना है, यहाँ पर से परमिशन दे देना है। उसके बाद रीड एंड राइट का है, मतलब स्टोरेज का परमिशन, तो इसको भी आपको परमिशन दे देना है। ये दोनों परमिशन देने के बाद आपको install dot X A P K files में क्लिक करना है। इसमें क्लिक करने के बाद आपको automatically search dot X A P K files, इसमें आपको क्लिक करना है। फिर आपके में जितना भी एक्स ए पी के होगा वो सभी दिखाई देने लगेगा। तो जो 32 बिट वाला बताया हूँ वो भी एक्स ए पी के है, वो भी यहाँ पर आपके में दिखाई देने लगेगा। डाउनलोड के बटन पे क्लिक करना है, तो ये डाउनलोड का बटन दिखाई दे रहा है, लेकिन इसका मतलब है इंस्टॉल का बटन है, ठीक है। तो इसमें आप क्लिक करेंगे तो इंस्टॉल होने लगेगा और जो भी प्रॉब्लम है आपका सॉल्व हो जाएगा। तो नया Free fire आपको इंस्टॉल कर लेना है, जो मैं लिंक दिया हुआ हूँ, बस इतना ही आपका काम है, उससे आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। बहुत सारे लोगों का प्रॉब्लम सॉल्व हुआ भी है इस मेथड से, तो बस इसको आपको ट्राई कर लेना है। और जो नया डाउनलोड करेंगे उसमें भी आपको एक्सपेंशन पैक वगैरह कुछ भी नहीं रखना है अभी के लिए, जब तक नया वर्जन आ नहीं जाता है, नहीं तो फिर से प्रॉब्लम आपके में आना शुरू हो जाएगा। सो I hope दोस्तों वीडियो आप सभी के लिए हेल्पफुल होगा, तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन में से ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। Thank you.